इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं IOL CHEMICALS के बारे में, जिसको हम इन शॉर्ट IOLCP के नाम से जानते हैं। कंपनी ने अपनी क्वार्टर टू की अर्निंग्स पब्लिश कर दी हैं। पूरा डेटा इन करोड़ में है। क्वार्टर टू की अर्निंग्स फर्स्ट रो में, क्वार्टर वन का डेटा है, देन सितंबर 2021 की डिटेल्स है, जो कि कंपनी का पिछले साल का क्वार्टर टू था। तो चलिए बात करते हैं टोटल इनकम की, जो कि ईयरली बेसिस पे सितंबर 2021 में 548 करोड़ की इनकम थी, वो थोड़ी बहुत कम हो चुकी है और 546 करोड़ पे आ गई। तो ईयरली इनकम में थोड़ी बहुत गिरावट है। क्वार्टर बेसिस की बात करें तो 570 करोड़ की इनकम क्वार्टर वन में थी, जो कम होकर 546 करोड़ पे आ गई। तो कंपनी की जो इनकम है वो quarter on quarter plus year on year basis दोनों ही जगह हमें थोड़ी बहुत नीचे जाती हुई इस बार देखने को मिल रही है। टोटल खर्चों की बात करें तो 524 करोड़ के क्वार्टर टू में रहे, 523 करोड़ के क्वार्टर वन में और 506 करोड़ के सितंबर 2021 में। इस बार जो कंपनी की इनकम कम रही है उसके बावजूद कंपनी के जो खर्चे हैं वो क्वार्टर प्लस ईयरली बेसिस पे हमें हर बार से ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। देन टैक्स की एडजस्टमेंट होती है, फिर आता है हमारा प्रॉफिट फॉर द पीरियड, जो कि सितंबर 2021 में कंपनी को 30 करोड़ का प्रॉफिट था और इस बार हमें प्रॉफिट्स जो हैं वो 15 करोड़ पे देखने को मिल रहे हैं। तो प्रॉफिट आधे हो चुके हैं क्योंकि कंपनी के खर्चे इस बार हमें ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। क्वार्टरली बात करें तो क्वार्टर वन में 34 करोड़ के प्रॉफिट थे, जो कम होकर इस बार 15 करोड़ पे आ गए। तो Q on Q plus Y on Y दोनों जगह कंपनी के प्रॉफिट्स में हमें इस बार गिरावट देखने को मिल रही है। ईपीएस की बात करें, अर्निंग पर शेयर की, प्रॉफिट कम हुए तो 5.26 से कम होकर ईपीएस 2.67 पे आ गया ईयरली बेसिस पे और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 5.94 से कम होकर आ गया 2.67 पे। तो ओवरऑल कुछ खास रिजल्ट्स हमें देखने को नहीं मिल रहे हैं। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको सारे अपडेट्स एकदम टाइमली मिलते रहें। बिल्कुल दोस्तों, मार्केट का एक नेगेटिव रिएक्शन हो सकता है और शेयर प्राइस में हमें गिरावट भी देखने को मिल सकती है। तो आपके पास IOL CHEMICAL के कितने शेयर्स हैं, कितने में खरीदारी कर रखी है, कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।